किशन जी है, स्भागत है आ है। कः में का पुना पिंपरी, से बात कर रहे हैं। आ हमनेaster आप इसेत две में, सब्सक्रांग के सिलसा बेवा आने दिल लोन पेसा हैं। जिसमाजी समेस थंट समस्क्राइधतल को आदा आतो ले पाह। अपना गॉंस्तिया मंगाया था और अपना ये जेतुन का जिल्टा भी और कलॉंजी नमग ये तीनों ले रहे हैं तो इसमें फायदा तो हो रहा है इतना अभी स्टाड की आवार पाया है तो पंदरा दिन हो गया हमार जी जी इसमें समझो हमने को ये चले चाहिए तो समझो जो समझो होता है खुझली वगयर भी होता है कुन स्टिया में या ये कुन स्टिया में ये क्या पायदा वो बता दी जाल कलॉंजी नमग का ठीक है जाद दी कलॉंजी नमक एक कलॉंजी का एस्टेक जो होता है उसको कहते है एस्टेक जबान में यूनानी जबान में या इंगलिश जबान में कहते है विसे आसान जबान में इसे कलॉंजी का नमक कह देते है हर चीज में जो भी हम खाते पीते हैं चाहे सेब हो, संतरा हो, मौसमी हो, कुछ भी हो डाले हो, हर चीज में कुछ हिस्ता नमकियात का होता है तो उसको जब हम निकाल लेते हैं तो उसे या तो नमकियात कहते हैं या एस्टेक कहते हैं और आसान जबान में किसी को समझाने के लिए नमक भी कह सकते हैं ये अपनी उस चीज से पचास गुना सो गुना तेज काम करता है जिस चीज का आप नमक इस्तिमाल कर रहा है कोई भी दवा आप देखेंगे तो उसमें लिखा होता है सॉल्ट कौन सा है? तो ये सॉल्ट है तो ये अंदर से सैनिटाइज करता है जैसे आज का मौसम है वबा चल लेए एक बिमारी चल लए है और हम अपने हाथ पेर सैनिटाइज करते हैं नहा लेते हैं, साबूल से हाथ दो लेते हैं कीटाणों मर जाते हैं लेकिन अंदर अगर कीटाडू नापन पें इसके लिए एक एक चुटकी या दो दो चुटकी सुबा शाम खाते हैं, जिससे हम 24 गंटे के लिए अंदर से सैनिटाइज होते हैं, और कलोजी के नावकाब ले सकते हैं, इस्तमाल कर सकते हैं, आपको फाइदा शुरू हो गया, गौंसिया भी आप ले रहे, गौंसिया भी एक रो मैटेरियल है, ये भी रो मैटेरियल है, और जो आप सिरका जैतुन का लेते हैं, वो भी रो मैटेरियल है, सिरका आपके लिए डाविटीज के लिए पेट के लिए लिवर के लिए बहुत अच्छा है, और गौंसिया हाँ जी, सर मुझे आपसे यह पूछना है जैसे नेरी उमर है फैंट सर्च साल के करीब है और मेरा जो पित्ता है वो निकाला हुआ है तो जब जैसे सुबा उठते ही मुझे मतलब ऐसे है कि भूख नहीं लगती और खटे ड़काराने लग जाते हैं कुछ खाने के बाद भी है जोएं भारी पर तह भार कुश भी काने का जो है वो दील नहीं करता है टो आ और शरीव भी मतलब गीरआ की भी प्रॉबलम है और मतलब ऐसे मतलब लगता है कि जान नहीं है श्रीर में और मतलब पेट भारी ही रखता है हर टाइम जैसे पेट में उपर वाली साइट पर कुछ चुबता इस तरह का दर्द रहता है जाप हैल्दी है हां जी थाहरेड भी है जी के चाह मैं आपको क्यों ना एक ऐसा नसका बता दूं कि आपका थाहरेड भी छोड़ते हैं आपको आप नार्मल हो जाएं थाहरेड कम होगा ठीक होगा तो वजन भी अपना आप कम होगा और यह आलसी पन यह मुटापा यह सब और पेट की आपकी जो समझते हैं वो सारी ठीक हो जाएं यह बहुत आसान इसका है जन में है धनिया दाना मेरी आप से रिक्वेस्ट है कि धनिया घर में पाडर बनाए या सामने का होना चाहिए भरोसे का होना चाहिए धनिया 300 ग्राम आवला 100 ग्राम मेथी 100 ग्राम यह सब को याद रहेगा लिख लीजे धनिया 300 ग्राम आवला 100 ग्राम मेथी 100 ग्राम और 100 गॉन मौरिंगा। मौरिंगा का गॉन आप जानते हैं कि एक भिंडी की तरह पली आती है इत्वी उस पली से गॉन निकाला जाता है, उसके पेर से, वो मौरिंगा का गॉन या सहजन का गॉन होता है। और 100 ग्राम ये मिला लीजे इसको पाउडर बनाएए एक चम्मश सुबा एक चम्मश शाम खाईए गरम पानी के साथ जो आप गोली खा रहे हैं थायराइट की वो खाते रही है आइंदा महीने से आपका डॉक्टर कहेगा कि आपको थायराइट कंट्रोल हो रहा है इसलिए मै थायराइट की गोली की प्रोटेंसी कम कर रहा हूं हर महीने कम होती जाएगी 5-6 महीने में छूट जाएगी और 7-8 महीने में ये भी छूट जाएगा आप बिल्कुल नॉर्मल रह सकती है तो बिल्कु दर्श को एक एक नुसका आप लोग पेपर पैन लेके नो डाउन कर ल रही है देशी नुसके और वो भी आपकी किचिन से शुरू होते हैं आपको युनानी पद्धिती से जोड़ा जाता है आयरवेज से जोड़ा जाता है फोन उठाएगे इन नंबर्स पे कॉल कीजिए जो आप लोगों के सामने आपकी टीवी स्क्रीन्स पे लगतार दिखाय जा रहे हैं आईए बात कर लेते हैं नेक्स कॉलर से हमारे साथ बाला जी है फरीदाबाद से स्वागत है आपका जी आदा बाला जी बताईए तो नमान जी दोक्तर मैं आपको श्रूगराम जो चाहल को पाथा और लेकिं अब मेरत को पैरलाइस हो गया है बोचरदा क्या हो गया पारलाइज हो गया मेरे को ठीक है कितने दिन हो गया और क्या हिलाज बिया तो ये मेरे को हो गया तो मेरे को तीन साल हो जाएंगे ठीक है अगया और कोई सवाल तो नहीं है आपका इसना और आंके बंद बंद रहती है एक कुली है जो फी अपरेटर हो गया है लेकिन दिखाई नहीं देता उसके ठीक है जोदिकि फालिज लखवा या हवा कासर गाहों में कह देते हैं ये एक ऐसा मर्ज है जिसे जो हमारे खून में चर्बी कॉलिस्टॉल जादा होने की वज़े से दिमाग के किसी नर्म में एक चर्बी का चर्बी मिलावा खून का चकत्ता जम जाने से होता है किसी के आँख पे असर होता है किसी के हाथ पे किसी के एक साइड पे पूरी और वो फालिज हो जाता है किसी के वाइस बॉक्स किसी की आँखों पर कहीं पर भी फालिज हो सकता है बड़ी उमर वाले जो 45 साल से जादा के लोग है अपना बहुत ख्यार लखा करें और फालिज जदा लोगों को एक दवा है वो अपनी दवाएं लीजे और फीजियो तेरपी कीजे यानि जो हिस्सा आपका काम नहीं करता उसको खूब चलाइए हाथ काम नहीं करता तो इस हाथ से इसको चलाइए हाथ टांग काम नहीं करती टांग को भी चलाइए यह आधा हिलाज है और आधा हिलाज है जैतुन का सिर्का जैतुन का सिर्का ले लीजे उसमें आप अद्रक का जूस आधा लीटर मिलाइए एक लीटर जैतुन के सिर्के में और ये तीन तीन चमच सुबा शाम खाने के बाद पान जादा होना ममकिन है चलिए तो नेक्स्ट कॉलर है तैयबा जी मुंबई से हमारे साथ स्वागत है आपका आ किंसा अन्हाम अलेकुम। वाले इसलाम। आपके निए भूछी होती ही। मुझे भी खूछी होती है। अरे बंबई में रहकर बालों से मटड़ा करी है हला कि बंबई में सबसे ज़्यादा बाल गिरते हैं मेरी भी एक अमर यानि 20-20 साल महरास में गुजरे और वहां का फिजा बड़ी अजीब है कि मेरे बाल भी गिरते थे और मेरा शबाब भी खतम होता था तो मैंने क्या किया था कि एक नारियल पानी रोज पीने लगा मेरे बाल बड़ा हो गया हूं अभी तक हैं और जवानों से ज़्यादा हैं आप भी एक नारियल पानी रोज पिया करिए और अगर अच्छे हाला थे तो आदा गिराम मौरिंगा का गौन नारियल पानी के साथ लिया करिए आपके बाल इतने हो सकते हैं कि समाले ना जाएं और खुछ रही है बहुत अच्छा लगा आप से बात करके चलिए नेक्स्ट कॉलर है शिखाजी दिल्ली से हमारे साथ स्वागत है आपका हाँ जी नमस्टा साथ जी आदाव मेरे ना एक तो सिर में माईगरेन का बड़ा दर्द रहता है और एक मेरे को ना सरवाइकल बहुत ज्यादा है उससे मुझे चक्कार आते है अच्छा बेटा आपकी उमर कितनी है मेरी उमर तो 48 है अच्छा कौन सी गोली लेते हैं जब आपका माईगरेन की वैसु गोली लेती हूं ठीक है अच्छा देखिए मैं आपको एक ऐसा नस्खा बताता हूं जिससे माइक्रेन और सर्वाइकल दोनों चले जाएंगे लेकिन आपको 4-6 मिनिट अपने आप पर तवज्य देनी है देखिए एक तो आपको रोजाना ऐसे सीधे लेटना है बैट पर सीधे लेट जाएए कैमरे में दिखा सकते हैं तो दिखा दीजिए ये गर्दन नीचे रहे आप सीधे लेटे रहे और ये हिस्ता उपर रहे गर्दन ऐसे डाल लीजिए ऐसे 5-5 मिनिट करके 5 बार दिन में लेटा करिए ये आपको आज से शुरू कर दे और दो एकसरसाइज और बताता हूं एक तो ये गान ऐसे इससे मिलाईए देथि जिए मोंड इसे कान मिलाईए ये दो-दो मिनिट रोजना एकसरसाइज कीजिए । कमस कम इसे जाएदा भी कर सकते हैं जी तीयली ठीक होना है आप इतना एकसरसाइज करें घड़ी देख करें और एक हैसे सीधे बैठें ये ये आपको दो-दो मिनिट करनी है सुबह-शाँ अगर आपने लगातार दस दिन की तो आप अपना मर्ज भूल जाएंगे और फिर भी आपको ऐसा लगए कम फायदा है तो गौन सियाह काला गौन आदा गौन सुबह आदा गौन शाम खाया करें और ये एक्सरसाइज को अपन रूटीन अपना मामूल बना लीजे आप से दोनों ये दोनों मर्ज रुखसत हो सकते हैं चली एसी के साथ नेक्स्ट कॉलर है संजय जी पटना से हमारे साथ स्वागत है संजय जी आपका जी आदा अप संजय जी हमको पेट में बहुत गैस रहता है पेट दर्द करता है मिखा मिखा और सर में अरल गैस के सबसे सर भारी हो जाता है अच्छा उम्र कितनी है आपकी और कब से तकलीफ है पुर्टी एट वरा सभी करें करीब दूसार साथ से तक लिए लेकिन बरबर ड़क्टर कर से स्कैन भी कराएं एंडर्सकोपी भी कराएं कई कुछ नहीं मिकलता है कभी सोब जरता है कभी अग्रैस बहुत बनता है अग्रैस पास नहीं हो जदिकि क्यों ना मैं आपको ऐसी दवा बता दूँ कि जिसकी पहली खुराक से आपको आराम आने लगे और ये जो अलो वीरा है इसका सिर्का आता है अलो वीरा का सिर्का ये दो चमच या तीन चमच आप एक गलास पानी में डालिए और पी लिया करिए दिन में एक बार या दो बार जब से पिएंगे आप उसी वक्त से आपका सिस्टम ठीक होना शुरू हो जाएगा गैस पास होगी हजम ठीक होगा लीवर ठीक होगा पेट ठीक होगा कब्स ठीक हो और आपको बहुत जल्दी आराम आजाएगा यह आप अमल शुरू करिए देखिए और दिन में पांच बार गरम पानी पिया करें गरम पानी इतना कि आप पी सकें चाय से थोड़ा कम गरम और गुन-गुने से थोड़ा ज्यादा पांच बार पिया करें जिस दिन से आप यह अपनी ठकली भूल सकते हैं